हेलो दोस्तों स्वागत है आपका केरियर विल स्टडी में आज मैं आपके लिए लिख राए हूँ जीवन परिचे जैसंकर प्रसाद जी का जो की दस्मीक लगक्षा की बोड़ एक्जाम में 2013, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21 और 22 में आ चुका है सबसे पहरे हम हेडिंग डालेंगे जीवन परिचे और उसमें लिखेंगे हिंदी साहते की महन कवी नाटककार, कहानिकार एवं निबंदकार स्री जैसंकर प्रसाद जी का जनम सन 1889 इस्वी में कासी की प्रसिद सुगनी साहु परिवार में हुआ था इनके पिता बाबु देवी प्रशाद कासी के प्रतिस्ठित और धनाडे व्यक्ती थे, इनकी प्रारमिक सिच्चा घर पर ही हुई, तथा स्वाध्धाय से ही इनोंने अंगरेजी संस्कृत उर्दू और फार्सी का स्रेष्ट ग्यान प्राप्त किया और साथ ही वेद पुराण इतिहास दर्शन आदी का भी गहन अधन किया माता पिता तथा बड़े भाई के मित्य हो जाने पर इनोंने व्यवसाय और परिवार का उत्तरदायतु शंभाला ही था कि युवावस्था के पूर्व ही भावी और एक के बाद दूसरी पत्नी की मिर्त्यू से इनके उपर विपत्तियों का पहाड ही टूप पड़ा फलत व्यभव के पालने में जूलता इनका परिवार रिड के बोज से दब गया इनको विसम परिश्थितियों से जीवन भर संगर्स करना पड़ा लेकिन इन्होंने हार नहीं मानी और निरंतर साहित्य सेवा में लगी रहे क्रमसे प्रिसाद जी का शरीट चिन्ताओं से जरजर होता गया और अंतते ये छे रोग से ग्रस्थ हो गया 14 नवंबर सन 1937 इसवी को केवल 48 वर्ष की आयू में हिंदी साहित्यकास में रिक्तता उत्पन करते हुए इन्होंने इस संसार से विदा लू किर्थिया प्रिसाद जी ने काव्वे नाटक कहानी उपन्यास और निबंदों की रचना की इनकी प्रमुक किर्तियों का विवरण निमलिखित है नमबर वन नाटक इसकंद गुप्त अजात सत्रू चंद्रगुप्त विसाग धुरुवस्वामिनी कामना राजिस्री जय मीजय का नागियग करुडाले एक गुंगट सजन कल्याडी परिले आधी इनकी प्रसिद नाटक है प्रसाग जी की नाटकों में भारतिय और पास्चात्य नाटक कला का सुन्दर समनवे है इनकी नाटकों में राष्ट्य की गोरव में इतिहास का सजी वड़न हुआ है नमर दो कहानी संग्रे छाया प्रतीद्वनी आकासदीप तथा इंदरजाल प्रसाग जी की कहानियों की संग्रे हैं इनकी कहानियों में मानव मूल्यों और भावनाओ का काव्वे में चित्रण हुआ है 3. उपन्यास कंकाल तितली और इरावती प्रिसाजी ने अपने इन उपन्यासों में जीवन की वास्तविक्ता का आदोड सुनमुक्चित्रण किया है 4. निबंद संग्रे काव्यकला तथा अन्य निवन इस निवन संग्रे में प्रिसाद जी की गंवीर चिंतन तथा साहित संबंदी स्वस्त दृष्टी कोण की अभी व्यक्ति होई है नमबर पाच काव्य कामा यानी महा काव्य आसु जर्ना लेहर आदी प्रशित काव्य हैं कामा यानी स्रेष्ट चायावादी महा काव्य है उसके बाद है साहित्य में इस्थान प्रिसाद जी चायावादी युग के जनत तथा युग प्रवर्तक रचनाकार हैं बहुमुखी प्रतिबा के कारण इन्होंने मौलिक नाटक, स्रेष्ट कहानियां, उतकरष्ट निवंद और उपन्यास लिखकर हिंदी साहित्य के कोस की स्री व्रद्धी की है आधुनिक हिंदी के मूर्धन साहित्यकारों में प्रिसाद जी का विशेष्ट इस्थान है आचारे, नंद दुलारे, वाजपेई के शब्दों में भारत के इने इने इस्रेष्ट साहित्यकारों में प्रिसाद जी का इस्थान सदेव उंचा रहेगा इनके विशे में किसी कवी ने उचित ही कहा है सदियों तक साहित्य नहीं यह समझ सकेगा तुम मानव थे या मानवता के महाकाववे थे इसी के साथ हमारा जीवन परिचे समाथ हो चुका है उमीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई जीवन परिचे के साथ धन्यवाद